तो गाइस HTML के एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम है प्रेम सिंह और आप देख रहे हैं Earning Planer. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि HTML के अंदर subscript टैग और superscript टैग क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपको भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, सिर्फ इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, अगर आप देख सकते हैं मैं अपने लैपटॉप के स्क्रीन के ऊपर आ चुका हूँ। लैपटॉप के स्क्रीन के ऊपर आ जाने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने HTML, अ, कंप्लीट कोर्स की जो नोट्स की वेबसाइट है उसको ओपन किया हुआ है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सिंपली आप वहाँ जाकर के इस वेबसाइट के ऊपर आ सकते हैं। तो इस वेबसाइट के ऊपर आ जाने के बाद मैं सिंपली नीचे स्क्रॉल करता हूँ और आज की वीडियो के अंदर हम लोग चैप्टर सिक्सटीन को देखने वाले हैं। तो मैं सिंपली चैप्टर सिक्सटीन का जो बटन है इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं चैप्टर सिक्सटीन के ऊपर आ चुका हूँ। आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग चैप्टर सिक्सटीन के अंदर subscript और superscript को देखने वाले हैं, जिसमें से हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं subscript क्या है। देखिए फ्रेंड, इसमें लिखा हुआ है the HTML, uh, sub यानी कि subscript element is use for subscript text. This text appears a little lower than the regular line and is sometime similar. Subscript text is often use things like chemical formula such as H two O. ठीक है फ्रेंड्स, इसका मतलब यह है कि जो subscript है वो यूज़ होता है किसी भी टेक्स्ट को छोटा करके उसे नीचे की तरफ लिखने के लिए। ठीक है, यहाँ पर आप इसको यूज़ में ले सकते हैं केमिकल फार्मूलाज लाइक एच टू ओ। आपने कई बार टेंथ क्लास, नाइन्थ क्लास या एट्थ क्लास के अंदर फार्मूलाज तो देखे होंगे, जैसे कि एच टू ओ या फिर एच टू का या फिर ओ टू का फॉर्मूला हो गया, इस तरीके की आपने चीज़ें लिखी होंगी, जिसके अंदर अक्सर आपने देखा होगा जो एटॉमिक नंबर होता है, मतलब परमाणु संख्या होती है किसी भी तत्व की, ठीक है, तो वो नीचे की तरफ आता है। जैसे एच टू हो गया तो क्या लिखता लिखे हुए आता है एच और नीचे की तरफ टू लिखा हुआ आता है। ऐसे एच टू ओ हो गया, वाटर का फॉर्मूला सबसे ज़्यादा फेमस फॉर्मूला, ठीक है, एच फिर टू आता है छोटा सा नीचे की तरफ, फिर ओ आता है। ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ इसका आउटपुट। यहाँ पर देख सकते हैं, ये देख सकते हैं इधर लिखा हुआ आ रहा है ना एच, फिर टू छोटा आ रहा है, फिर ओ यहाँ पर आ गया। इस तरीके से अगर आपको कुछ लिखना है जिसमें आपको टेक्स्ट को छोटा करके नीचे की तरफ बैठाना है तो आप यहाँ पर subscript को यूज़ में ले सकते हैं। इसका मैं एक प्रैक्टिकल एग्जांपल दिखा देता हूँ। मैं यहाँ आता हूँ और यहाँ पर राइट क्लिक करके शो मोर ऑप्शंस के ऊपर क्लिक करके ओपन विद कोड के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। मेरा यहाँ पर वी एस कोड ओपन हो चुका है। मैं यहाँ पर एक पी टैग लिख देता हूँ बॉडी के अंदर और यहाँ L O R E M lorem जैसी लॉरेम टेन में लिखता हूँ। यहाँ पर ऑटोमेटिकली इसने खुद से ही एक पैराग्राफ यहाँ पर जनरेट करके दे दिया जिसमें कुछ भी लिखा हुआ है। ठीक है, मैं यहाँ पर क्या लिखता हूँ, मान लीजिए ये एमेट है, ठीक है, मैं क्या चाहता हूँ कि ये जो एमेट है ना ये छोटा होकर के नीचे की तरफ आ जाए। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर है ना एस यू बी ये सब नाम का एक एलिमेंट लगाऊंगा और इसका एंडिंग पॉइंट जो है ना सबका उस एंडिंग पॉइंट को मैं यहाँ पर एमिट के एंडिंग में डाल दूंगा, ठीक है। जैसे मैं इसे डालता हूँ और इसका आउटपुट मैं आपको दिखाता हूँ। आउटपुट देखने के लिए मैं यहाँ पर गो लाइव का एक ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, यहाँ देख सकते हैं आप, अगर मैं इसको थोड़ा जूम करूँ तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा एमिट यहाँ पर देखिए कितना छोटा सा आ रहा है। बाकी अदर जो अपना नॉर्मल पैराग्राफ होता है वो कितना बड़े उसके वर्ड्स आ रहे हैं, ठीक है। अब मान लीजिए मेरे को एक फॉर्मूला बनाना है यहाँ पर एच टू ओ का, तो मैं क्या करूँगा, इसको एक बार के लिए हटा देता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ एच बड़ा, वो तो एक नॉर्मल पी में आ गया। अब टू की बारी आती है, टू को हम लोगों को छोटा करके नीचे लिखना है, तो मैं क्या लिखूंगा यहाँ पर एस यू बी सब एलिमेंट यहाँ पर मैं लगाऊंगा, ठीक है, और यहाँ पर लिख दूंगा दो, ठीक है। दो को मैं सब के अंदर डाल रहा हूँ ताकि वो छोटा होकर के नीचे की तरफ आ जाए, और सब के बाहर की तरफ मैं लिख रहा हूँ ओ, ठीक है। मैंने यहाँ पर इतना सा लिख दिया। मैं इसका आउटपुट पे जाता हूँ तो यहाँ देख सकते हैं आप एच टू ओ आ रहा है। यहाँ पर देखिए टू के आगे और पीछे की तरफ थोड़ा स्पेस आ रहा है, वो इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर भी स्पेस दे दिया है। मैंने बोला था ना HTML के अंदर आपको एक स्पेस तो काउंट हो जाता है, लेकिन एक से ज़्यादा स्पेस करते हो तो वो काउंट नहीं होता, ओनली एक ही काउंट होगा, ठीक है। ये मैंने आपको बता रखा है ऑलरेडी अपने HTML की जो प्लेलिस्ट चल रही है उसके अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं परफेक्टली एच टू ओ का फॉर्मूला बन चुका है। इस तरीके से आप किसी भी तरीके का फॉर्मूला क्रिएट कर सकते हो इन सब स्क्रिप्ट को यूज़ में लेकर के। और साथ ही साथ याद रहे, यहाँ पर मैंने जो भी आपको चैप्टर फिफ्टींथ, फोर्टीन्थ, थर्टीन्थ, ट्वेल्व और इलेवन के अंदर जो भी मैंने बताया उन सबको आप मिक्सअप में यूज़ में ले सकते हैं। मिक्सअप में जैसे कि यहाँ पर मैं मान लो इसको मार्क करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर एम ए आर के मार्क एलिमेंट को यूज़ में ले लूँगा। मैं सिंपली यहाँ पर एम ए आर के लिख देता हूँ, ये स्टार्टिंग पॉइंट हो गया, और यहाँ से कंट्रोल एक्स करता हूँ और इस यहाँ पर ओके लास्ट में मैं इसका एंडिंग पॉइंट डाल देता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हाईलाइट हो चुका है। मैं इसको बोल्ड करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर बोल्ड लगा दूंगा, ठीक है। बी मैंने यहाँ पर लिख दिया और, और यहाँ पर जो बी का एंडिंग टैग है उस एंडिंग टैग को मैं यहाँ से हटाता हूँ और सबसे लास्ट में देखिए बी सबसे बाहर है ना, तो बी का एंडिंग स्टार्टिंग टैग सबसे बाहर है तो बी का एंडिंग टैग भी मैं सबसे बाहर ही डाल दूंगा, ठीक है। इतना लिख देने के बाद में मैं यहाँ आता हूँ, इसका आउटपुट आप देख सकते हैं बोल्ड भी हो चुका है, साथ साथ इसका मार्क भी लग चुका है और अपना जो सब स्क्रिप्ट है वो भी यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है नीचे की तरफ। तो आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। मैं वापस अपने नोट्स वाली वेबसाइट के ऊपर जाता हूँ तो आपको सब स्क्रिप्ट तो समझ में आ गया होगा कि सब सब स्क्रिप्ट का काम क्या है। बेसिकली कोई सेंस नहीं निकालते, ओनली आपके टेक्स्ट को थोड़ा स्टाइल कर देता है। स्टाइल जैसे कि वहाँ पर आप अगर किसी वर्ड को छोटा करके उसे नीचे की तरफ लिखना चाहते हो तो आप सब स्क्रिप्ट ये जो टैग है ना सब नाम के, इसको इसमें ले लीजिए, ऐसा आपके साथ में वो आपका जो टेक्स्ट है वो उसके साथ में ऐसा हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ पर उसका कोड भी लिख रखा है फॉर एग्जांपल, और इसका प्रीव्यू यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप इमेज पे क्लिक करके उन्हें भी देख सकते हैं, ठीक है। अब बारी आती है superscript की। देखिए superscript नाम से आ रहा है सुपर। अब अगर मैं आपको याद करने का तरीका दूं subscript और superscript का, तो देखिए सुपर, सुपर का मतलब क्या होता है, सुपरमैन, सुपरमैन हवा में उड़ता है, ठीक है। तो ऐसे ही superscript क्या होता है कि टेक्स्ट को छोटा करता है और ऊपर की तरफ उसको सेट कर देता है। जैसे कि अगर मैं इसको दिखाऊं एग्जांपल, जैसे कि आपने कई बार देखा होगा, आप लोग का है ना कई बार फॉर्मूला लिखते हो ना, A square plus B square, ठीक है, वो चलो उसी फॉर्मूला को ले लेते हैं, बड़ा फेमस फॉर्मूला है फ्रेंड्स वो। यहाँ पे मैं लिखता हूँ ए, अब ए पर मेरे को स्क्वायर लगाना है, प्रॉब्लम है कि मैं उसको लगा नहीं सकता, तो उसके लिए यहाँ पर देखिए टैग है S U P superscript, S U P लगा दूंगा और यहाँ पर लिख दूंगा दो, ठीक है। और सिंपली मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, और क्या आता है फ्रेंड्स, एक स्क्वायर तो हो गया प्लस बी का स्क्वायर, तो मैं बी लिखता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एस यू पी, सुप मैंने लिख दिया, ठीक है। और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ टू, ठीक है। अगर मैं इसका आउटपुट चेक करूँ, मैं यहाँ चलता हूँ इसके आउटपुट पे, तो यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ पर लिखा हुआ है ना ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, यहाँ पर अच्छे से आपको क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। तो आप किसी भी टेक्स्ट को ऐसे ऊपर की तरफ रख सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक कुछ लिख दिया, मैं इसको छोटा करके ऊपर रखना चाहता हूँ, तो सिंपली मैं क्या लिख दूंगा, यहाँ पर लिख दूंगा एस यू पी सुप, और ये जो इसका एंडिंग पॉइंट है इसे यहाँ से हटा करके मैं मान लो इसी इतने टेक्स्ट को ही, मतलब इतने ही वर्ड को मैं ऊपर लिखना चाहता हूँ छोटा करके, तो इसके एंडिंग पॉइंट पे मैं लगा दूंगा यहाँ पर एंडिंग पॉइंट इस एलिमेंट का। अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो यहाँ देख सकते हैं ये छोटा होकर के ऊपर की तरफ जा करके टिक चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लगा सकते हो। और मैंने आपको बता ही दिया है कि आप यहाँ पर ये जो मैंने चैप्टर सिक्सटीन, फिफ्टीन, फोर्टीन और थर्टीन, ट्वेल्व और इलेवन, यानी कि इलेवन से लेकर के सिक्सटीन तक के जो भी मैंने यहाँ पर ये एलिमेंट आपको बताया ना, आप इनको आराम से मिक्सअप करके लिख सकते हो। ऐसा कोई नियम या कानून नहीं है कि आप इनको नहीं लिख सकते, ऐसा कुछ। देखिए फ्रेंड्स, वेब डेवलपमेंट में आधे से ज़्यादा चीज़ें जो होती है ना, वो आप खुद से कुछ भी कर सकते हो, ऐसा कोई भी नियम नहीं होता है, बस आपको उनके बारे में पता होना चाहिए। जैसे कि एलिमेंट एक करता क्या, आपको ये पता होना चाहिए। इन्वेंशन आप खुद की मर्जी से कर लीजिए, आप कुछ भी चीज़ें ट्राई करते रहिए कि जैसे कि मैं बोल्ड को इटैलिक में डाल दूँ या फिर इटैलिक को बोल्ड के अंदर डाल दूँ, ऐसे ट्राई करते रहिए। अगर आप ऐसी चीज़ें करोगे ना तो आपको खुद के माइंड में चीज़ें जो है क्लियर होंगी। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा यहाँ पर आपको ये चीज़ समझ में आने वाली है। और याद रहे, मैं यहाँ पर आगे जा कर के आपके क्विज टेस्ट भी लेने वाला हूँ, तो आप उसके लिए रेडी रहिएगा। और यहाँ पर बीच में मैं एक fill in the blanks type का भी टेस्ट लूँगा, जिसमें आप लोग अपने कोड को लिख सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स I hope आपको अच्छे सब कुछ क्लियर हो गया होगा कि HTML के अंदर subscript टैग और superscript टैग क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसी लगी? यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।